जन्पत संभल की चंदोसी में स्थित ए-म वर्ल्ड स्कूल के प्रबंधक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहट अनुखी पहल सो बच्चियों को नीशुल शिक्षा प्रादान करेंगे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी और उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी अधितेनाथ की महत्वा कांग्शी योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को जन्पत संभल में ए-म वर्ल्ड स्कूल के संचालक ने अपना समर्थन देते हुए अपने विद्याले में स सो चात्राओं को निशुल्क शिक्षा देने की घोशना की है इस घोशना के तहट दो फरवरी को कक्षट 6 से 11 तक प्रवेश लेने वाली चात्राओं की एक परिक्षा आयोजित की जाएगी जिसकी मेरिट के आधार पर सो चात्राओं को निशुल्क प्रवेश दिया इस प्रवेश में A.M. वर्ल्ड स्कूल के प्रवंधक अनुप मंगलम ने बताया कि हमने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत यह योजना प्रारम की है जिसके तहत हमारे विध्याले में सौ छात्राएं निशुल्क शिक्षा ग्रहन करेंगी आपके स्कूल की तरफ से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत एक मुहीम चलाई जारी जिसने बच्षों को ने शिक्षा पढ़ाई की जाएगी इसमें क्या कहेंगा स्कूल प्रशाशन ने फैसला किया था आज से दो साल पहले भी लगतार ये इस बात की मुहीम चलाई गई थी इस बारे बड़े स्थर पर की है स्कूल प्रशाशन ने कि कख्षा 6 से लेकर की 11 तक की जो चात्राएं हैं उसमें अधिक्तम 100 चात्राओं को स्कूल की तरफ से नेशुल को पढ़ाई दी जाएगी पूरे दो वर्श के लिए इसके तहत 24 जनवरी से लेकर के रेश्टेशन आरंब हो गए हैं और कल दिनांक 30 जनवरी को रेश्टेशन बंद हो गए हैं आज सारे फॉर्म्स की कैल्कूलेशन चल रही है दो फरवरी को इसका एक्जाम होगा और एक्जाम के बेस पर एक मैरिट बनेगी मैरिट के बाद जितनी बच्चे आएंगी अभी तक एक अच्छी संख्या में बच्चों नहीं है इसमें अपलाई किया है उसके बाद अधिक्तम 100 चात्राओं को अगले दो वर्ष्ट के लिए बिलकुल नेश्वल्क सिक्षा देगा इसमें किसी भी तरह का कोई भी हिड़न कोस्ट नहीं ह प्रोग्राम यह है मैं अभी तक जो बेटी बचाओ या बेटी पढ़ाओ के अड़िटाइजमेंट देखता था तो उसमें लोग उस टैक का यूज तो भथ करते हैं लेकिन उसके पीछे कोई सही प्लान नहीं दे पाते हैं चाहें वो कोई विद्याले हो चाहें सरकार हो य पागे बढ़ना ही पड़ेगा और इस को टैक के साथ कुछ करना होगा तो मेरा जो फ्लान है वो यही है कि जो बेटियां है उन्हें ने निशुल को दो वर्ष के लिए शिक्षा दी जाए और इसमें आप यह मान लिए हमारे जैसे स्कूल में लगवाग सत्र असी हजार होंगे उन्हें ही हम एड्मीशन देंगे यही हमने अपने अपने अडिविडाइसमेंट में लिखा है और इसमें हम अधित्तम सो बच्चीयों को शिक्षा देंगे और दो वर्ष के लिए उनसे किसी भी प्रकार का कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा कोई इसमें हेडि